दोस्तों स्वागत है आप सबका मेरे आज के इस नए वीडियो में। और ये जो न्यू वीडियो है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, उन सभी सीटेट कैंडिडेट्स के लिए है जिन लोगों ने CTET 2021 से लेकर 2022 वाला, यानी कि जो हमारा दिसंबर से लेकर जनवरी तक एग्ज़ाम हुआ था, उसमें जो भी कैंडिडेट बैठे थे उन सभी के लिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। और उससे भी कहीं ज़्यादा ये उनके लिए इंपॉर्टेंट है जिन लोगों का सीटेट क्वालिफाई होने से एक या दो नंबर रह गया था। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना, सीटेट ने रिवाइज result जारी किया है और इस रिवाइज result में अभी लगभग दो तीन दिनों से देखने को मिल रहा है कि जो बच्चे जिनके नंबर, जो जनरल कैंडिडेट्स जिनके नंबर 90 से 89 रह गए थे, क्योंकि 90 उनका पासिंग मार्क्स होता है, अगर उनका 89 नंबर रह गया था तो उनके लगभग 90 मार्क्स देखने को मिले हैं। सीटेट ने फिर से अपनी गलतियों को सुधारते हुए एक नई जो है उत्तर कुंजी एक तरीके से कह दीजिए आपका result जारी किया है। और जो भी ओबीसी के कैंडिडेट हैं जिनका 82 पासिंग मार्क्स होता है, उनका 80 या फिर इक्यासी नंबर था, उनका बयासी करके result वापस से उनका वेबसाइट पर दे दिया गया है और इसे आप अपना जा कर के चेक भी कर सकते हैं। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, जैसा कि आप सबको पता है कि डिजी लॉकर पे आप सबका result आ चुका है, उसमें आपका क्वालिफाइड और ऐसा करके सब जो भी लिखा आ रहा होगा, तो अभी आप टेंशन मत लीजिएगा कि अगर आपका उस वेबसाइट पे आ गया है ऐसा करके कि हाँ 82 है अब आप क्वालिफाइड हैं, तो आपको सीटेट का ये चीज़ जो है डिजी लॉकर पे भी सेम एज it is मिल जाएगा। हो सकता है अभी उसको अपडेट होने में थोड़ा सा टाइम लगे, लेकिन अभी आप जा करके अपना ये result देख सकते हैं, जैसा कि मैं आपको दिखाती हूँ। हाँ जी दोस्तों, तो जिस तरीके से आपको पहले गूगल क्रोम पर या फिर किसी भी ब्राउज़र पर जाके इस तरीके से आपको सर्च करना है C T E T dot N I C dot in result. जब इस तरीके से आप सर्च करते हैं तो आपके सामने ये जो लिखा आ रहा है ये वाला सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आप जो है पहुंच जाओगे किधर, इस साइड पहुंच जाओगे। यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए आना है। जब आप नीचे स्क्रॉल करते हुए आते हैं तब आपको मिलता है ये चीज़, जी हाँ नीचे आपको ये मिलेगा। जब आप नीचे आएंगे तो आपको ये देखिए जो ये यहाँ पे लिखा हुआ है, सॉरी यहाँ पे आपको नीचे लिखा हुआ है सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, ये कैंडिडेट एक्टिविटी में यहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको कुछ इस तरीके का पेज दिखेगा जहाँ से कि आपको यहाँ पे अपना रोल नंबर डालना है और रोल नंबर फिल करते ही आपका न्यू result जो भी अपडेट हुआ है वो आ जाएगा। अब इसको देख के बहुत सारे लोग लालायित ना हो जाएं कि हो सकता है हमारा 100 से 102, 101 हो गया होगा। ये सबके लिए नहीं है, ये उनके लिए है जिनका पास होने में एक या दो नंबर रह जा रहा था, ये उनके लिए है। क्योंकि सीटेट को ऐसा लगा क्योंकि फर्स्ट टाइम ये जो है एग्ज़ाम कंप्यूटर पे हुआ है तो उन्होंने अपनी कुछ गलतियों को सुधारते हुए उन बच्चों को भी इस बार पास कर दिया है। तो एक बार आप लोग वो सभी कैंडिडेट जो फेल रह गए थे या फिर इनका एक दो नंबर से रह गया था, वो एक बार ज़रूर से जाके फिर से अपना result चेक करिए। अगर आपको लगता है कि आपके नंबर कुछ बड़े हैं तो कमेंट में मुझे आकर के ज़रूर बताइएगा। तो इसी के साथ ख़त्म होता है हमारा आज का ये वीडियो। वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाए ताकि उनको भी इस चीज़ की जानकारी मिल सके।